Hello everyone, class 12th accountancy आज पढ़ेंगे। आज मैंने एक एग्जांपल लिया है सैलरी और कमीशन का। तो आइए फटाफट समझते हैं सैलरी और कमीशन कैसे कैलकुलेट करते हैं profit and loss appropriation account में। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ये बताऊंगा, ये क्वेश्चन जो आप इस वीडियो में देख रहे हैं, इससे इसको और अच्छे समझने के लिए पहले इसकी जो पहली वीडियो है सैलरी और कमीशन बेसिक्स वाले, वो आप जरूर देखें। तो आइए फटाफट समझते हैं पहले क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है आपका, A and B are partners sharing profit and losses equally. A B दो पार्टनर्स है, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो उनका इक्वली है, with capital 2 lakh rupees and 1 lakh rupees. Capital एक दो लाख रुपए और एक लाख रुपए। Both the partners agreed on the following terms. दोनों पार्टनर्स जो हैं, जो इसमें कुछ कंडीशंस हैं, उस पर दोनों ही एग्री करते हैं। A is entitled for a commission 10% net profit before charging. आपको मैंने बताया था इससे पहले वाले वीडियो में, जो आपको ध्यान रखना है बिफोर और आफ्टर वाले केस में कैसे करते हैं। तो यहाँ पे मैंने अंडरलाइन कर दिया बिफोर वाले, बिफोर के लिए। Before charging any commission, B is in to get entitled to salary 1000 per month. The net profit earned during the year 2016 rupees 40,000. Prepare profit and loss appropriation account. तो इस क्वेश्चन का मतलब ये निकलता है, दो पार्टनर्स है, इक्वली रेशियो गिवन है और capital 2 लाख रुपए 1 लाख रुपए, दोनों पार्टनर सारे फॉलोइंग टर्म्स और कंडीशंस पे एग्री करते हैं। ए को जो है कमीशन दिया जा रहा है 10% नेट प्रॉफिट, और वो भी बिफोर के अकॉर्डिंग, और बी को मिल रही है यहाँ पे सैलरी 1000 पर मंथ और प्रॉफिट फर्म का 40,000 रुपये, और बनाना है हमें profit and loss appropriation account. तो फटाफट से आपको क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। अब फटाफट से देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या होगा। तो आइए फटाफट, फॉर्मेट है आपका profit and loss appropriation account, debit side and credit side. सबसे पहले फर्स्ट पॉइंट आपको पता है क्या लिखते हैं, by net profit as per profit and loss account. तो नेट प्रॉफिट आपके क्वेश्चन में दे रखा है 40,000 रुपये। अब हमारे पास सैलरी और कमीशन है। पहले कमीशन है आपको नेट प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट पे कमीशन है आपको ए को मिल रहा है, तो यहाँ पर टू एज कमीशन अकाउंट, ये शॉर्ट में मैंने लिखा है कमीशन। तो 40,000 नेट प्रॉफिट है, उसका 10%, 40,000 का 10% आपका आ जाएगा 4,000 रुपीज़ ए का कमीशन। उसके बाद है बी की salary, to B salary account. B को सैलरी पर मंथ मिल रही है 1,000, तो यहाँ पे मैं 1,000 इंटू 12 कर देता हूँ, तो टोटल आ जाएगा आपका 12,000 रुपीज़। ये पॉइंट है, इसके अलावा कोई और इन्फॉर्मेशन गिवन नहीं है। तो डायरेक्टली आप देखते हैं डेबिट क्रेडिट साइड में कौन सा एक्सेस है, तो क्रेडिट साइड एक्सेस है। तो आप सबसे पहले टोटल कर दो, क्रेडिट साइड का बैलेंस आ गया आपका 40,000 रुपीज़, और यही बैलेंस आपका डेबिट करना पड़ेगा 40,000 रुपीज़। और उसके बाद हम यहाँ पे डिफरेंस निकाल लेते हैं, 12 और 4 16 हो गए, 40 में से हमने माइनस कर दिया तो आपका आ गया टोटल 12 प्लस 4 16, 16 माइनस करते हैं 40 में से आ जाएगा डिफरेंस 24,000। तो ये निकल गया आपका to profit transfer to ए capital account और बी capital account, रेशियो आपको पता है इक्वली है, तो यहाँ पर प्रॉफिट चौबीस हज़ार रुपये का और इसको बांट देते हैं तो ट्वेल्व थाउजेंड और ट्वेल्व थाउजेंड। ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा। कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे बता सकते हैं। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल में सैलरी और कमीशन के। Thank you.